हेलो गाइस, मैं हूं पूजा और आप सबका मेरे चैनल पर स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूं Watermelon ice cream. जी हाँ दोस्तों, आपने सही सुना है, आज में हम बनाएंगे Watermelon ice cream जो बहुत ही अमेजिंग लगती है, बहुत ही रिच टेस्ट आता है इसका। तो रेसिपी बहुत ही सिंपल है, आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आज इसे हम केवल तीन चीज़ों के साथ ही बनाने वाले हैं। रेसिपी पसंद आए तो लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा, इससे मुझे मोटिवेशन मिलता है। तो चलिए झटपट से रेसिपी शुरू कर लेते हैं। तो इस आइसक्रीम को बनाने के लिए मैंने यहाँ पे Watermelon juice तैयार कर लिया है। वाटरमेलन चॉप करके मैंने उसके बीज डिस्कार्ड कर दिए थे और उसे जूस बनाकर स्ट्रेन करके तैयार कर लिया है। तो चलिए अब हम आगे के प्रोसेस में चलते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक कढ़ाई ली है, उसमें मैंने सारा जूस डाल दिया है और उसे अभी हमें जब तक पकाना है जब तक कि ये बिल्कुल आधा ना हो जाए पककर, क्योंकि हमें इसकी क्वांटिटी कम करनी है। हम इस जूस के साथ आइसक्रीम नहीं बना सकते हैं, इसे हमें गाढ़ा करना है। तो आप देख सकते हैं ये आधा और रिड्यूस हो चुका है और ये अभी थोड़ा थिक हो चुका है। तो इस वक्त हम इसमें डाल देंगे एक से डेढ़ कप चॉप किए हुए वाटरमेलन्स और अब हम इसे तब तक पकाएंगे जब तक कि ये बहुत थिक ना हो जाए, यानी कि और हाफ में रिड्यूस ना हो जाए। तो इसे हम बीच-बीच में स्टर करते हुए पकाते रहेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इसकी प्यूरी बनकर तैयार हो चुकी है और ये कितना मज़ेदार लग रहा है, बिल्कुल टमाटो प्योरे की तरह लग रहा है। और इसके चंक्स भी इसमें अच्छे से गल चुके हैं। तो अब हम इसे अच्छे से ठंडा कर लेंगे। मीनवाइल हम अपनी Whipping cream को विप कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने नियर अबाउट डेढ़ कप Whipping cream ली है, जिसे हम अच्छे से बीट कर लेंगे। हमें बिल्कुल स्टिफ पिक्स नहीं चाहिए। मैं आपको दिखाऊंगी कि हमें कब तक इसे बीट करना है। तो यहाँ पे मेरी क्रीम अब बीट हो चुकी है। आप देख सकते हैं ये जब मैं इसके ऐसे उठा रही हूँ तो ये माउंटेन की जो पीक बन रही है वो फॉल हो रही है। तो हमें इसी कंसिस्टेंसी तक इसे बीट करना है। तो अब हम इसमें मिक्स करेंगे हाफ कप Condensed milk. क्योंकि हमने Watermelon juice में कोई एक्स्ट्रा शुगर नहीं ऐड की है तो हम यहाँ पे वाटर, अ, Condensed milk ऐड करेंगे। और साथ में ही मैंने डाल दिया है वन टेबलस्पून गुलाब जल, जिससे हमारी आइसक्रीम का फ्लेवर बहुत ही निकल कर आएगा। और अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा Red food colour, ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आपका मन हो तो ही आप डालें। और अब हम इसे एक बार अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो गुलाब और वाटरमेलन का जो मेल होता है दोस्तों, ये बहुत ही अमेजिंग होता है। आप इसे स्किप ना करें, गुलाब जल ज़रूर डालें, इससे आइसक्रीम का फ्लेवर बहुत ही अच्छा आएगा। तो अब हमारा यहाँ पे प्योरे ठंडा हो चुका है जो हमने वाटरमेलन का बनाकर तैयार किया था। तो ये आप देख सकते हैं one cup and one fourth cup बनकर तैयार हुआ है। तो वो मैं सारा इसमें मिक्स कर रही हूँ और अब इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे।
तो आप देख सकते हैं इस आइसक्रीम में कोई तामझाम नहीं है और इसमें बहुत ही रियल फ्रूट का अमेजिंग टेस्ट आता है दोस्तों। इसी तरीके से आप किसी भी फ्रूट की आइसक्रीम बना सकते हो। तो यहाँ पे मुझे फूड कलर थोड़ा कम लग रहा है तो मैं उसे थोड़ा सा और ऐड कर रही हूँ। और इसे हम अच्छे से एक स्पैचुला की मदद से इस तरीके से कट एंड फोल्ड की मेथड से एक बार मिक्स कर लेंगे ताकि ये अच्छे से मिक्स हो जाए ऊपर से नीचे से हर तरफ से। तो हमारा ये बैटर अच्छे से तैयार हो चुका है आइसक्रीम का। तो अब हम इसे पोर कर लेते हैं हमारे एयर टाइट कंटेनर्स में। तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा मिक्सचर इस कंटेनर में डाल रही हूँ, बाकी का बचा हुआ मैं दूसरे बॉक्स में डालूँगी। तो इसे हम अच्छे से टैप कर लेंगे। तो इसमें थोड़ी सी स्पेस अभी भी बाकी है तो मैं थोड़ा सा बैटर और इसमें फिल कर दूँगी और फिर से हम इसे इवन आउट कर लेंगे। और थोड़ी सी प्योरे मैंने बचा कर रखी थी ताकि ऊपर से मैं थोड़ा सा डिज़ाइन क्रिएट कर सकूँ। तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा इस पर स्प्रेड कर रही हूँ ताकि ये देखने में और भी अच्छा लगे। और अब हम इसे बंद करके फ्रीज़र में रख देंगे तकरीबन सात से आठ घंटे के लिए, या कुछ यूँ कहिए ओवरनाइट के लिए अगर आप रखते हैं तो ये बहुत अच्छे से जम कर तैयार हो जाएगी। तो मैं मिलती हूँ अब आपसे अगली सुबह। तो यहाँ पे देखिए मैंने इस आइसक्रीम को ओवरनाइट रख दिया था और ये कितने अच्छे से जमकर तैयार हो चुकी है और ये बहुत ही सॉफ्ट बनकर तैयार हुई है। तो ये दूसरे कंटेनर में मैंने जो आइसक्रीम जमाई थी ये वो है। तो आप देख सकते हैं इसके ऊपर बिल्कुल भी आइस क्रिस्टल्स नहीं है और मैं बहुत करीब से आपको दिखा रही हूँ। इसका टेक्सचर आप देख सकते हैं और इसका टेस्ट तो इतना अमेजिंग है दोस्तों, अगर आप एक स्कूप खाएंगे तो आप रुक नहीं पाएंगे। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको ये बहुत पसंद आने वाली है। तो यहाँ पे मैं इसे सर्व कर रही हूँ कुछ फ्रेश कटे हुए वाटरमेलन पीसेस के साथ, जिससे ये देखने में और भी अच्छी लगे। और इसे फाइनल गार्निशिंग के लिए मैं यहाँ पे रख रही हूँ कुछ मिंट लीव्स। तो लीजिए हमारी बहुत ही बढ़िया सी नेचुरल फ्रूट की आइसक्रीम बनकर तैयार हो चुकी है। अगर पसंद आती है तो लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा और हाँ, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके ही जाइएगा। तो मैं मिलती हूँ अगले वीडियो में ऐसी ही मज़ेदार रेसिपी के साथ। तब तक आप अपना ख्याल रखिए और स्वस्थ रहिए। Thanks for watching my channel.